सो, इस लेक्चर के अंदर जो बेसिस है हमारी Linear Algebra की, जो हमने पिछले दिनों में सीखी है, पहले हम उसको डिस्कस करेंगे कि आप किस तरीके से उसको मास्टर कर सकते हैं, फिर हम पाइथन के अंदर Linear Algebra को जो है वो जाके देखेंगे। तो पहले मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ और आपको बताता हूँ कि Linear Algebra किस तरीके से सीखना है। ठीक है, ये आपके सामने स्क्रीन आ गई है। ये codanics डॉट कॉम हमारी वेबसाइट है, C O D A N I C S dot com. यहाँ पे आप जाके, अ, कोर्सेज़ में जाएं। कोर्सेज में जाने के बाद you can go to this course, 6 month of A I and data science. और यहाँ पे इस कोर्स के अंदर अगर आप गौर करेंगे तो सारे के सारे लेक्चर्स हमने अपलोड कर दिए हुए हैं जितने भी अभी तक आए हैं। ठीक है, starting from linear algebra 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, 7, 8 and 9। Day 50 तक हमारा कोर्स जो है यहाँ पे अपलोडेड है। ठीक है, और ये अगर सिर्फ Linear Algebra कोई सीखना चाहता है या algebra सीखना चाहता है, they can start from here, from day 37। लेकिन अगर उससे भी पहले से, अ, सीखना स्टार्ट करना है मैथमेटिक्स को, तो डे 33 से लेके 50 तक आप सारे की सारी मैथमेटिक्स जो डेटा साइंस में यूज़ होती है, ख़ासतौर पे मोस्ट ऑफ द पार्ट, वो आप देख सकते हैं। सेकेंडली ये है कि अगर आप ऊपर बार में जाएंगे, यहाँ पे मैथमेटिक्स लिखा आएगा, मैथमेटिक्स पे algebra पे चले जाएंगे। Algebra के ये तीन पार्ट हैं, algebra for data science, pre algebra, elementary algebra and then linear algebra. जैसे आप Linear Algebra पे क्लिक करेंगे, then you will find linear algebra, linear transformation, matrices in linear algebra. तो इस तरीके से आपके पास algebra के बारे में सारी चीज़ें आ जाएंगी। ये इसके कंटेंट्स हैं। कंटेंट्स क्या होते हैं कि आप किसी भी एक चीज़ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास algebra क्या होता है, इसकी हिस्ट्री क्या है, बाकी चीज़ें सारी की सारी यहाँ पे आ जाएंगी। अगर आप सेकंड पे जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास the ultimate zero to hero guide to pre algebra वो आ जाएगी। इसके बाद आपके पास एलिमेंट्री Algebra आ जाएगा और इसके बाद Linear Algebra यहाँ से स्टार्ट होगा। ठीक है, Linear Algebra जो है आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। अब Linear Algebra को देखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि Linear Algebra होता क्या है। For example introduction to linear algebra and so on, बाकी सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। ठीक है, सो Linear Algebra को अगर आप यहाँ से स्टडी करेंगे then you can have an idea कि Linear Algebra होता क्या है। फिर यहीं पे मैंने फर्दर आगे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बताया, which you can find out here, और यहाँ पे आपको ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का सारा अंदाज़ा हो जाएगा। ठीक है, ये सारे के सारे टॉपिक मैंने यहाँ पे आपको नोट्स की फॉर्म में दिए हैं। If you can have a look, introduction, what is linear transformation, होती क्या है, स्केलिंग क्या होती है, रोटेशन क्या होती है, शीयरिंग क्या होती है, ट्रांसफॉर्म किस तरीके से किया जाता है, उनके जो कोड्स हैं वो बताए गए हैं। फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया कि मैट्रिसेस क्या होती हैं, मैट्रिसेस को क्यों देखा जाता है और सिग्निफिकेंस क्या है उनकी।
ऐसे ही आप जब मैट्रिसेस के ऊपर जाएंगे तो मैट्रिसेस के ऊपर आप जाके देखेंगे कि मैट्रिक्स किस तरीके से आप उनको लेके चलते हैं और किस तरीके से परफॉर्मेंस जो है मैट्रिक्स की एज Linear Transformation आप अप्लाई करते हैं ऑन डिफरेंट टास्क। जैसे आप मैट्रिसेस पे जाएंगे then you will see these things. Matrices in linear algebra में सबसे पहले इंट्रोडक्शन है, what are matrices, structure and notations, example two D space में क्या है, थ्री डी स्पेस में क्या है, मैट्रिसेस की टाइप्स कितनी हैं। मैंने यहाँ पे आपको सोलह मैट्रिक्स की मैट्रिसेस की टाइप्स बताई हैं, ठीक है। मैट्रिक्स की टाइप के बाद आप role of matrices in data science ये पढ़ लेंगे, फिर मैट्रिक्स ऑपरेशन पढ़ लेंगे। तो मैट्रिक्स ऑपरेशन मैंने छब्बीस किस्म के बताए हैं यहाँ पे, एंड मैंने पाँच से सात आपको मैट्रिक्स ऑपरेशन करके भी दिखाए हैं। सो हर एक चीज़ का फार्मूला किस तरीके से होगा, किस तरीके से आप यूटिलाइज करेंगे, सब का सब यहाँ पे मैंने दिया हुआ है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ट्रांसपोजिशन क्या होती है, डिटर्मिनेंट कैसे फाइंड करना है, इनवर्स कैसे फाइंड करना है, या आप बाकी डिफरेंट मैट्रिक्स डिवीजन कैसे कर सकते हैं, डिटर्मिनेंट के बाद आइगन वैल्यू आइगन वेक्टर्स को फाइंड आउट कैसे करना है, उनका फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है। देन उनका मैंने एग्जाम्पल एंड सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया हुआ है। सो, अगर आप इस पर अच्छा सा टाइम बता बिताते हैं, फॉर एग्जांपल बताते हैं बिताते हैं बताते हैं जो भी करते हैं, टाइम गुजारते हैं इसको पढ़ने में, सो आपको कम अज़ कम मैट्रिक्स की जो है ना वो अच्छी खासी समझ आ जाएगी। कॉन्जुगेट क्या होता है, ब्लॉक मैट्रिक्स ऑपरेशंस कौन से होते हैं, पार्टीशनिंग क्या होती है, को फैक्टर्स क्या होते हैं, एंड सो ऑन। तो ये जो तीन ब्लॉग्स हैं इनके लिंक मैंने आपको पहले भी सेंड किए थे। अदरवाइज आप मैथमेटिक्स पे जाके, algebra पे जाके, Linear Algebra में ये तीन चीज़ें जो हैं इन्हें ज़रूर पढ़ लीजिएगा। आप जैसे ही Linear Algebra को मास्टर करेंगे तो आपको लेक्चर जो हैं हमारे वो भी मिल जाएंगे, जो मैंने आपको पहले बताया कि आप Linear Algebra के लेक्चर्स यहाँ से ले सकते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ से Linear Algebra हमने स्टार्ट किया था, ये तीन लेक्चर्स यहाँ पे हैं। फिर आप आगे देखेंगे चार यहाँ पे हैं, तो मैंने टाइम स्टैम्प भी दी हुई है। चवालीस पे जाएंगे, डे चवालीस पे, तो ये आपके पास जो हैं वो लेक्चर्स और भी आ जाएंगे। इसके अलावा फिर दोबारा से लेक्चर्स आ जाएंगे ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में, फिर Linear Algebra का पार्ट फाइव यहाँ पे आ जाएगा, Linear Algebra पार्ट सिक्स आ जाएगा, एंड देन पार्ट सेवन आ जाएगा सिस्टम ऑफ इक्वेशंस, फिर सिस्टम ऑफ इक्वेशन एंड फिर सिस्टम ऑफ इक्वेशंस। सो ये आपके पास एक कंप्रीहेंसिव गाइड है जिसके थ्रू आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने किस तरीके से Linear Algebra को सीखना है। जब आप Linear Algebra सीख जाएंगे या आप पहले से Linear Algebra पे मेरे साथ काम कर रहे हैं, सो फिर आप पाइथन की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। सो अगर किसी को Linear Algebra का कुछ नहीं आता, वो पाइथन पे क्या लेने जाएगा, कुछ भी नहीं, ठीक है। सो पहले आप जितना पिछले लेक्चर्स हैं उन्हें कंप्लीट कीजिए, फिर आपको ये बातें समझ आएंगी जो अगले लेक्चर में मैं करने वाला हूँ।